हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए बैंक चपरासी 2023 का ऑफिशियल नोटिफिकेशन लेकर आए। यदि आप भी बैंक पियोन बनना चाहते हैं तो आप सभी के पास एक सुनहरा मौका है और यदि आप आठवीं पास है तो इन पदों के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ आपको पोस्ट मिलेगी सब स्टाफ, सब स्टाफ की पोस्ट मिलेगी जिसमें आपको पियोन की वैकेंसीज मिलेगी, माली की वैकेंसीज मिलेगी, स्वीपर की वैकेंसीज मिलेगी, यानी कि सब स्टाफ आपको यहाँ बताया गया है। और इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन नॉर्मली आपकी आठवीं पास रखी गई है। किसी भी प्रकार के अनुभव की आवश्यकता नहीं है, केवल यदि आप आठवीं पास हैं तो इन पदों के लिए फॉर्म अप्लाई करके बैंक में पियोन की नौकरी प्राप्त कर सकते हैं। यानी कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस समय कमेंट कर रहे थे कि 2023 की लेटेस्ट वैकेंसी कब आएगी, तो फाइनली आपका इंतजार खत्म हो गया है और आज इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। नोटिफिकेशन के माध्यम से हम आपको कंप्लीट जानकारी समझाएंगे और इसमें आपको एक साल में पंद्रह छुट्टी मिलेगी। आपको बैंक की ओर से ये छुट्टी मिलेगी, आप ऐच्छिक इसमें अवकाश ले सकते हैं, लेकिन बैंक की ओर से आपको एक साल में पंद्रह जो है छुट्टी मिल जाएगी, पंद्रह दिन की छुट्टी मिल जाएगी और भी आप काफ़ी सारी छुट्टी ले सकते हैं। और तो आप सभी के पास एक सुनहरा मौका है, इसमें आप जरूर फॉर्म अप्लाई करें। तो इस वीडियो के माध्यम से हम आपको कंप्लीट जानकारी बताएंगे कि कैसे आपको ये फॉर्म अप्लाई करना होगा, कैसे आपका सिलेक्शन होगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक कर देना। बेसिक जानकारी में सबसे पहले फ्रेंड्स आपको इसमें बताया बैंक सब स्टाफ रिक्रूटमेंट 2023 यानी कि 2023 की लेटेस्ट वैकेंसीज है। बैंक में चपरासी के पदों पर भर्ती निकली है। यदि आप भी बैंक में पियोन के पद पर काम करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया खुशखबरी निकल कर आई हुई है। यानी कि आपको इसमें यह बताया गया यदि आप भी बैंक पियोन के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आप सभी के पास एक सुनहरा मौका है। और यहाँ पोस्ट डिटेल्स आपको बताइए, चतुर्थ कर्मचारी यानी कि ग्रुप डी की वैकेंसीज है बैंक में, ये ग्रुप डी की वैकेंसीज आपको मिल रही है, तो आप इसके लिए जरूर फॉर्म अप्लाई करें। अधीनस्थ स्वर्ग चपरासी के पदों के लिए ये वैकेंसीज है, यानी कि सब स्टाफ की ये पोस्ट है, सब स्टाफ की ये पोस्ट है। आप सभी के पास एक सुनहरा मौका है। और इसमें आपकी योग्यता आपको बताई है कि अभ्यर्थी कम से कम आठवीं पास होना अनिवार्य है। आवेदक को हिंदी व अंग्रेजी भाषा का बुनियादी ज्ञान होना चाहिए, यानी कि आपको इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी कम बताई है। यदि आप आठवीं पास हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ दो पॉइंट और आपको बताया गया है कि नॉर्मली जैसे कि बैंक में कुछ आपको अधिकारी या बैंक कर्मचारी आपको जैसे उच्चारण करेंगे कि आपको लेटर लेकर आना है, तो ये थोड़े बहुत जो इंग्लिश के वर्ड है तो ये आपको यहाँ से जो है रटना होगा, यानी कि थोड़ा बहुत इनका व्यवहारिक ज्ञान होना चाहिए किस भाषा का, अंग्रेजी का। तो इंग्लिश वर्ड के जो डेली यूज वर्ड होते हैं वो आपको इसमें ध्यान रखना है, जैसे कि फाइल लेकर आना है और डॉक्यूमेंट्स लेकर आने हैं, इस प्रकार के जो वर्ड्स हैं बैंक के वो आपको रटने होंगे। तो बुनियादी ज्ञान का नॉलेज होना अनिवार्य है, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपको फ्रेंड्स इसमें बताइए एज लिमिट 18 से लेकर 45 वर्ष की जो कैंडिडेट है वो अप्लाई कर पाएंगे। एज ऑन कब है आपकी, यानी कि इसमें एज ऑन कब से है, तो एज ऑन हम आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के माध्यम से जानकर बताएंगे कि एज ऑन क्या रखी गई है। और इसमें सिलेक्शन, तो सिलेक्शन नॉर्मली आपका बिना परीक्षा है, इंटरव्यू इंटरव्यू
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो ये इस रिक्रूटमेंट का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। नेम ऑफ पोस्ट, जिस पोस्ट के लिए ये आवेदन मांगे गए हैं, अटेंडर और सब स्टाफ की वैकेंसी के लिए या पोस्ट के लिए फॉर्म आपके भरे जाएंगे। आपकी एज 18 से लेकर 35 वर्ष रखी गई है। फ्रेंड्स इसमें आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन नॉर्मली आठवीं पास है। आप देख सकते हो किसी प्रकार के अनुभव की आवश्यकता नहीं है। क्वालिफिकेशन आपको इसमें बताई गई है। नॉर्मली यदि आप आठवीं पास हैं तो इन पदों के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं।
इसके बाद आपको इसमें बताया कि जो वैकेंसीज है आपकी ये कॉन्ट्रैक्ट पीरियड की वैकेंसीज है। तो सबसे पहले बात करेंगे, इसमें आपको टू नंबर पॉइंट में ये बताया गया है, आप देख सकते हो कि contract period amount and other travelling जो आपको अलाउंसेज है वो कैसे कैसे मिलेगा। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको इसमें ये डिटेल समझाई गई है कि कोई अभ्यर्थी यदि इसमें फॉर्म अप्लाई करता है तो उसे प्रथम पीरियड के लिए फॉर्म भरा जाएगा, यानी कि पहले वर्ष के लिए आपको रखा जाएगा। इसके बाद कंसीडर आपको इसमें ये डिटेल समझाई गई है कि आपके जो कार्यकाल है, आपका जो व्यवहार है, आपका परफॉर्मेंस है वो यदि अच्छा है तो आपको इसमें आगामी साल के लिए भी रखा जाएगा, यानी कि आपको इसमें परमानेंट तो नहीं किया जाएगा, बट आपको यहाँ एक अच्छी जॉब मिल जाएगी। ये रेगुलर बेसिस आप इसे मान सकते हैं, क्योंकि यदि आप अच्छा काम करोगे, बैंक के कर्मचारियों के साथ आपका व्यवहार अच्छा रहा तो आपको यहाँ अच्छी जॉब या अच्छे कार्यकाल के साथ आपको जॉब मिल जाएगी। जैसे कि आपको पाँच साल के लिए मिल जाएगी, दस साल के लिए भी मिल जाएगी। और इसके बाद आपको इसमें बताया गया फ्रेंड्स से कि कॉन्ट्रैक्ट अमाउंट क्या है आपकी। यदि आप इस रिक्रूटमेंट में फॉर्म अप्लाई करना चाहते हो तो आपको आठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको इसमें मिलेगा। आठ हज़ार रुपये पर मंथ आपको इसमें मिल जाएगा, अलाउंसेज, बेनिफिट वगैरह वगैरह, ठीक है फ्रेंड्स। और इसमें यह बताया गया है कि जो अभ्यर्थी इस भर्ती प्रक्रिया में फॉर्म अप्लाई करना चाहता है उसे संविदा के आधार पे जो है वेतन दिया जाएगा। अब इसमें ये होगा कि काफ़ी सारे कैंडिडेट्स इस जॉब के लिए अप्लाई नहीं करेंगे, क्योंकि ये आठ हज़ार रुपये पेमेंट बहुत कम है। तो जो स्थानीय लोग हैं, जैसे कि अभी अलग अलग स्टेट से ही वैकेंसीज आपको मिल रही है, यहाँ बम्पर वैकेंसीज आने वाली है, यानी कि इसमें सत्रह हज़ार के समथिंग वैकेंसीज आने वाली है, सत्रह हज़ार के समथिंग वैकेंसीज आने वाली है। और ये जो वैकेंसीज है ये बैंक कर्मचारी ही कंप्लीट करवाएंगे। जैसे कि आपके नज़दीक बैंक है, वो बैंक नोटिफिकेशन निकालेगा, बैंक की दीवार पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वहाँ नोटिफिकेशन चपसा कर दिया जाएगा कि ये इस पोस्ट के लिए ये फॉर्म निकला है और आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप अपने ग्राम पंचायत या आपके शहर में जो बैंक है, आपके शहर में बैंक है, उनके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपको यहाँ छः घंटे ड्यूटी करनी पड़ेगी, छः घंटे ड्यूटी करनी पड़ेगी और बाकी आप पार्ट टाइम जॉब इसे मान सकते हैं। इसके बाद आप इस आपको इसमें बताया कि आपको छुट्टी कितनी मिलेगी, तो पंद्रह दिन की छुट्टी मिलेगी एक साल में, ठीक है, एक साल में पंद्रह दिन की छुट्टी मिलेगी। तो नॉर्मली आपकी एक महीने की कितनी छुट्टी होती है, दो छुट्टी, आप देख सकते हो, with maximum of two years per month two छुट्टी आपको मिल जाएगी। जॉब आपको प्रोफाइल आपको क्या क्या कार्य करने पड़ेंगे, तो बैंक स्टाफ के नीचे आपको काम करना पड़ेगा, ठीक है फ्रेंड्स। और सिलेक्शन मेथड आपको इसमें ये समझाया गया है कि अभ्यर्थियों का पर्सनल इंटरव्यू होगा, यानी कि आपका इसमें पर्सनल इंटरव्यू होगा।
और इसमें यह बताया गया है कि किसी भी अभ्यर्थी से किसी प्रकार का शुल्क बैंक की ओर से नहीं लिया जा रहा है। यदि आप ये फॉर्म अप्लाई कर रहे हो तो आपको किसी प्रकार का आवेदन fees, exam fees, selection fees आपको नहीं देनी है। केवल बैंक की ओर से आपको ये फ्री फॉर्म दिया जा रहा है और हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको ये फॉर्म मिल जाएगा। अभी आप देख सकते हो ये फॉर्म आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप देख सकते हो application for the post of attendant sub staff contract base की वैकेंसी से मैंने पहले भी आपको बताया यदि आप कॉन्ट्रैक्ट बेस की ये वैकेंसी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। Central Bank of India की ये पोस्ट है, Central Bank of India की सब स्टाफ की पोस्ट आपको मिल रही है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपको फॉर्म भरने में कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमें टेलीग्राम चैनल पे संपर्क कर सकते हैं या हमारे चैनल के यूट्यूब सेशन में जाके आप कमेंट का ऑप्शन में आप क्वेश्चन लिख सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको ये फॉर्म कब से कब तक अप्लाई करना है, तो ये फॉर्म आपका भरा जाएगा 16 जनवरी तक। 16 जनवरी तक ये फॉर्म आपका सबमिट होगा और application for the post of attend attendant और सब स्टाफ, अटेंडर और सब स्टाफ के लिए आपको बिहार इस कोड पे ये डाक भेज देनी है। अब एमपी के अभ्यर्थी क्या करेंगे, एमपी में वैकेंसी के लिए आप क्या करेंगे, तो एमपी के जो भी बैंकों में वैकेंसियों की रिक्तियां हैं वहाँ के दीवार पे, वाल पे चपसा कर दिया जाएगा, या आपको टेलीग्राम Sandeep Gyan के नाम से टेलीग्राम चैनल है वो आपको ज्वाइन कर लेना है, वहाँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और इसमें तीन राज्यों का नोटिफिकेशन हम आपको बताएंगे। पहला अभी हम आपको दिखा रहे हैं बिहार का, और इसके बाद एमपी का नोटिफिकेशन हमारे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिल जाएगा, और इसी के साथ छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ का टेलीग्राम चैनल पे नोटिफिकेशन मिल जाएगा।